हेलो स्ट्रेंट कैसे आप सब और कैसे आपकी होगे पढ़ाई आज कर आप सिस्टम के अगोडिंग ली सिस्टमेटिकली पढ़ाई कर रहे हो कर नहीं देखे यह एक्टली फैबर मन्थ है और एक्जाम आर वेरी क्लोज बात यह है हमारा इंजिन सिस्टम यह चीज बताता है कि जो आपने शीट पर लिखा है वह आपकी परस्नल्टी रिफ्लेक्ट कर रहे हैं तो आपको वही जो थर्टी तू थर्टी फाइव क्वेश्टन आने हैं उसी से ही सीवेसी आपको अनलाइज या कोई और बोड अनलाइज करेगा कि आप कितने इंटलियेट हो कितने एवरेई हो कितनों बिलो आपके तो जो अक्साम के टाइम में पड़ेगा सारा साल अग इसमें कंपड़ाई की है अगर वो उसको कंपेंसेट करना चाहता है तो आजकल कर सकते हैं दिखिए एक बड़ी मैं आपको सिंपल जीवाद दाता हूं कि कि जो चीज आपने 2019 में में की है वो 2020 दो मार्च या तीन मार्च तक याद रहे नहीं मुश्किल है तो एक वैटर है कि जो चीज आप आज पढ़ोगे 5 मंत में पढ़ोगे आपका एक्जाम है तो यह चीज है तो जितना हो सके फोन से दूर है पंड़ने के लिए फोन यूज करिए लेकिन बाकी परबस के लिए और इवनिंग में एक गंटा कम से कम वोग करिए थोड़ा रीफ्रेश हो लिए टीवी के पास पूरा बैटके बात नहीं बनती है चलि कम तुदी पॉइंट यह थोड़ा सा मैंने आपको तेक्टिक सिल्टाना था कॉस्टिन हमारा है नुक्लिय टॉपिक से यह थ्री मार्क्स का कॉस्टिन आ हुआ है सीजेसी 2017 जो फॉर्न का पेपर होता है फॉर्न बटा दू आपको और एशीन कंट्रीज में जो पेपर जाता है इसके दो पास तो दोनों थ्रेटिकल है राइब दिक प्रोसेस ऑब बीटा डिके हाओ कन रेडियोक्ति नुक्लिया कैन अमिट बीटा पार्टिकल इवन दो द देलना है नुक्लियस में प्रोटोन न्यूट्रोन होते हैं सबको आइडिया है ब्रोटोन ध्रों केशो का किरिक दीकलिया है कि नीच्टिकल होते ही निच्टिकल और अमिन इलेक्ट्रों तो जो पॉस्तिन आवा थोड़ा सा आत्ये कि ऊसक्टे़ इसका एक पार्ट है तो आप पूरब तावब बेसिकली इसमें एंडबॉड नर्जी का कुल शक्त भी होता है वो भी आपको तावब ग्राफ जो बनता है तो उसी सिर्ट थोड़ा सब्सक्राइब के वाइदू नर्जी क्यों देखे आप फस पार्ट करेंगा देखे बीटा देखे बीटा these are negative charge partizans, negative charge partizans और बेसिविली इलेक्ट्रोन होगे हम यह कैसे हैं कि यह जो है इलेक्ट्रोन रहते हैं मैंने तब बीटाइने जो है इलेक्ट्रोन हो अधा पॉसिट्रोन हो द क्यों हम पॉसिट्रोन नwe जुटलं होगेग्ट्रोन है जो हुए और हाटो द्रे से when an atom will release beta or electrode then atomic number of daughter nucleae then atomic number of daughter nucleae will increase by one vector by one vector but no change in mass number but no change in mass number mass number में कोई change नहीं होगी आप reaction के उसमें context में देखिए देखिए X gen A यह parent में दिखिये है जो beta अपर रिलीस कर रहा है तो beta-veal electron minus 1 0 plus y to z plus 1 यह को जर्नल और दिस A plus anti-utrile anti-utrile यह पर jet atomic number A mass number X को general symbol ने दिया मैंने इस बीटा electron का minus 1 यह लिकिए minus 1 Z Z plus 1 minus 1 Z तो conservation दो चार यहाँ पर apply होता है यह A है A plus 0 A anti-utrile basically क्या है मैं आपकोट दाउन anti-utrile energetic particle energetic particle no mass no charge देखिए ना को इसका कोई mass होता है ना को इसका charge होता है देकिल इसके पास सरज़्जी होती है और it is spin it can spin clockwise anti-clockwise देखिए यह है यह है एक spin ने होड़ा और एक यह होड़ा तो एक में यह जीज और एक में यह चीज़ है clockwise और anti-clockwise सिर्फ यह spin करते है वही इसका हो है तो यह आपका antilutrino और electron भी बात होई है अब पहले इसका answer पर आते है बात यहां पर यह होई है कि even though they do not contain them जब इस nucleus में electron होते ही नहीं है तो यह emit कैसे होते है यह चीज़ आपको देखनी है तो देखे इसको आप एवाद देखे इसको आप एवाद देखेंगी त्वड़ा स्रेटिकल है इतने वाला इसमें ज्यादा है तो मैं कोई चीबता रहा हूं कि जो nucleus में neutron proton होते हैं continuous exchange of neutron neutron proton में चेंज होते हैं तो जब proton चेंज होदे तो उसमें चार प्रिंजर्ब करने के लिए neutron निकलते हैं और साथ में antineutrino वही इसका सोर्स है तो neutron proton में चेंज हो रहे हैं तो due to continuous exchange neutron proton की चेंज के कारण ही उसमें electron generator है ओके चार्ज को चार्ज करते के लिए बास भी आप लिए तो यह थर्टिकल क्वेश्चन है और इनके पूरे चान्स हुद है कि किसी ने किसी फोग आई आपको जरूर आए मैंने आपको पहले दी कहा था कि आप जो हमारा थर्टियत क्वेश्चन है जो हमारे पास टॉपिक अभी बचे हैं पढ़े वाले उसमें आपका एक क्रेंट एलेकिसिटी है सेवन मार्स का यूट प्रॉक्सिवरली जिवाते हैं और एक वेव उप्टिक्स बजाए तो यह बड़े-बड़े है इसके बाद हम मोस्ट पर्भूली वेव उप्टिक्स करेंगे देखें यह कुर्शन अगर आप कर लेते हो तो मैं यहां पर आपको कुछ इंप्रूब्मेंट करना चाहते हो चेंज करना चाहते हो कुछ नंबर भी मेरा है उस पर आपको रह सकते हैं इवन आप जो है को मेंट कर सकते हो और नंबर की बात तो यह है 9172557519 कभी विए आप मुझे ट्वंडी पुरार कंटक्स कर सकते हैं यह मेरा नमर है नाइने सेवन फाइब फाइब और फाइब नाइब अब बात हमारी यह एक कि जब इनुकलिस में होते ही देखेए एक न्यूट्रोल प्रोटोन में चेंग फ्लास एलेक्ट्रोन फ्लास एंटी शुंुकल देखें, न्यूट्रोन पे कोई चार्ज नहीं है, न्यूट्रोन है, प्रोटोन पे पॉस्च्टिन है, इस वन इस एक्रोन, नेट जीरो और यह अंटी न्यूट्रीनो तो एंटी न्यूट्रीनो बेसिकली अनर्जी को शेर करता है, जो हमारा अला पाट है, तो इसी एक्षेंज के काहिए, हमारे पास इलेक्ट्रोन या बीटा नेक्ट्रोन करते हैं, एक और चीज है, कि जिसमें हम एंगे पोजिट्रोन, देखें, अगर प्रोटोन न्यूट्रोन में चेंज हो रहा है, तो न्यूट्रोन में चेंज होने से, E प्लस 1, 0 प्लस न्यूट्रीनो इनको हम पोजिट्रोन बोलेगे, और ये न्यूट्रीनो है, और आफिस थाफिएरून इनकी प्लस यूट्रोन, अब आसंतरे, न्यूट्रोन डे कांग है, तो इलैक्टोन चार्ज अनक्रे क्लस न्यूट्रोन होना, हम यहांपा क्लस, प्लस न्यूट्रोन पे कोई चार्ज तो यह पॉलिक्नोर बन रहे हैं तो यह है सो जो कंटी यूज एक्सचेंज ऑफ प्रोटोन या या यूट्रोन इस दी सोर्स ओफ इलेक्ट्रोन इंसाइड दी निकलियस यह बात यहां पर यह है जो हमारा यह चीज़ आ रही है कि वाइटू और बीटा डू नोट है सेमर्जी तो यहां पर पहले आपको एंडपॉंट की वागत दना चाहता हूं एंडपॉंट अनर्जी यह देखें एंडपॉंट अनर्जी क्या चीज़ है पहले आप यह लेखें इस क्वेश्चन में नहीं है लेकिन आपको थोड़ा पता ना जाहिए तो फिर आप तभी इसके वारे में बात कर सकते हैं आपको मैं सिंपल एक्जम्पल देता हूं यही मालों कि न्यूट्रों कि प्रोटों कि प्लस इलेक्ट्रों मालों एक न्यूट्रों के लिए हम सिर्फ एंट्यूट्रों की बात नहीं करते हैं अग्जम्पल लेना में इसकी डश जू नर्जी यह तो इसकी सेवन जूल है यह तो इसकी कितने राड़ी यह 3 यह लेकिन इसकी नर्जी जो हो रहा है 3 नहीं है 2.7 10 जूल और यह 7 जूल फिक्स है लेकिन इसकी फिर 2.9 हो रही कभी 2.5 हो रही और कभी आपकी 2.4 बासब्सक्राइब यह आपको यह प्ताना चाहता हूं कि इशू क्या है आप को अग अनर्जी का निर्वेशन साम्च आपप लिए पला है कि अगर नजी करजाव नहीं तो कोई भी लाओ नहीं गत्रचु इनर्जी ah parent के पासथी डॉर्टर के वास्याइब हो यह को यहां पर 0.3 का लो से यहां 0.1 का लॉस सिंद्ध की और यहां पर 0.5 का लॉस है और यहां पर आपका 0.6 का लॉस है लेकिन एक टेस में ऐसा भी है कि 10 जूल जो है 7 जूल प्लस 3 जूल एक्जेट अब यहां का 0 लॉस कोई लॉस नहीं है बस लिया तो देखिए एक्चली बिफॉर एक्जेट पहले हम आना कुछ यह से चल रहा था कि 10 जूल और 2.7 नाइप तो लॉस हो रहा था लेकिन यह जो लॉस है तो यह लॉस एंटी नूट्रीनों ने शेर किया है तो यही अनर्जी नूट्रीनों के पास होती है अब लास्ट केस में आप देखिए यह जो मैं आप उता रहा हूं कि 10 जूल इस पर घ्यान रहा हूं 10 जूल 7 जूल 3 जूल तो यहां पर यह चीज़ हो रही है मैक्सिमम अनर्जी थ्री जूल इलेक्ट्रोन के पास अचीव होगी है बहुत कम केसे में कुछ एक तो इसी को एंड़पॉंट नर्जी बोलते हैं समये बाता है तो एंडपॉंट नर्जी क्या और ही इतिसी वैल्य नर्जी पोसेंस्ट वाइ एलेक्ट्रोन तो मैक्सिमम अनर्जी पोसेंस्ट वाइ बीटा पाड़िए तुरिंक ठीके इसलों एसलों एसलों एंडपॉंट अलर्जी इसलों एसलोंट एंड़फॉंट अलर्जी है फेखे इसलों मैंटपॉंट अच्छा हां यह वाई वूल बीटा दू नोट हैं सेम नर्ची तो इसका से आपको मिलिया के सब्सक्राइब नोट नोट इन इकल प्रोपोर्शन वह कभी कम कभी ज्यादा इसका है तो वह बड़ा सिक्पल है आपको यादियो किसकी ज्यादा हुए कि आपको में किताब हुए वी पार्ट का जो आंसर है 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 वी निक्रेट इंटू लाइट निक्रेट में आपको प्रवाए था कि है वी निक्रेट इनर्जी कम होती है तो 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 निक्रेट इनक्रेट में हुए neural da दो चंत टो पिर declaring क toys नुपट निक्रेट में हुए तो परेंस निक्रेता तेरन निकमें तो समझे वात है तो पुष्चिन के पोईंट की अगरम बात करें तो पुष्चिन को आपका पर कम्प्रीट होगा लेकिन मुझे एंडप्वाइट अनर्जी के बारे में ग्राफ बनाना आपको और एक और चीज है लाओ अगर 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 नहीं थे तो ना तो अनर्जी तो यह लाओ पॉसिवल नहीं है तो इसका है अब मुझे ग्राफ प्लाट जरना है जो आपके सिक्ट्राप का अंसर है लेकिन इपोर्डेंट है एंडपोर्डेंट इपोर्डेंट जीज करके मैं आपको यह बताएं टॉपिक इसी से बनता है लेकिए आपको ग्राफ प्लॉट करना है ग्राफ बिक्मिन नम्बर आओ बीटा पाटिजन और अनलगी इनलगी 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 ग्राफ लॉट करना है तो यह अलगी हुई इदर और इसी नम्बर आओ बीटा पाटिजन आप देखेंगे आप देखेंगे इनलगी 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 आप यह देखेंगे यह ग्राफ कुछ अएसा है आए यह नम्बर आओ अगली इस वाला आपका सब्सक्राइब तो बहुत कम बहुत कम यह बीटा पार्डी गलब के पास है इसी को ही हम इसी को ही एंड़ पॉंटर अनग्जी का है सब यह बता है तो यह ग्राफ आपको ग्राना का और कंजर्वेशन ओंग्रों मोमेंटम जो मैं आपको बताया तो आप एक लाइन में यह लिख सकते हो कि न्यूट्रीनों हाइपोथीसिस अगर आपको पूछ ले आप यह लिख लिख कंजर्वेशन ओफ अनर्जी और आपको एंग्रों मोंटम अजय कंजर्ड दूंग्रों बताया आपको एंद तो यह लुछन दोर्नीण तो यह बेसिकली थोड़ा सापको एक इसका पाट दे रखा था लेकिन फुल पॉस्टिन जो है यह है इसका ग्राफ कितने पॉसेस करते हैं बहुत कम पॉसेस करते हैं तो यह अबना आपको जोगी तो प्लीज सब्सक्राइब करिए ज्यादर से जाना लोगों तक पहुंचे अभी हम ग्रोइंग स्टेट में हैं ओके सो हैं टेट झाल